अक्सर मैंने स्टूडेंट्स से सुना है कि मुझे wh question बनाने नहीं आते, मुझे उसके आंसर करना नहीं आता, इसे कैसे बनाऊं, कैसे जवाब दूं, कैसे लिखूं, ये सारे स्टूडेंट की प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं इसी के ऊपर आपको वीडियो दे रहा हूं जिसमें आप अच्छे से इसे समझेंगे। Hello, I am Anish from innovationclasses और आज मैं आपको wh family words के बारे में बताने वाला हूं। और यहाँ पे आज मेरे साथ आप ये जानेंगे कि wh family words का, wh words का कहाँ पे यूज करें। wh words, यहाँ सारे वर्ड मैंने लिखे हैं। व्हाट क्या, व्हेन कब, वेयर कहाँ, हु कौन, व्हाई क्यों, विच कौन, कौन सा किस, हाउ कैसे, होम किसे, किससे, हुज किसका, किसकी, हाउ मेनी कितना, हाउ मच कितना, हाउ लॉन्ग कब तक, हाउ ऑफन कितनी बार या कितना बार। तो आपने देखा कि यहाँ सारे वर्ड लिखे हुए हैं, तो इसे आखिर हम करेंगे कैसे? तो सबसे पहले मुझे ये समझना है, मैंने आपको अभी ये बताया है कि ये wh word जो हम करने जा रहे हैं सारे क्वेश्चन वर्ड हैं और क्वेश्चन के लिए यूज किए जाते हैं। तो जब आप इसे करोगे तो आप इसे आंसर करना भी सीखोगे। तो सबसे पहले ये जानो कि हम इसका यूज़ किसके लिए करते हैं। व्हाट क्या, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो यहाँ व्हाट में क्या करना होता है, आपको उससे रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन देना होता है, इंफॉर्मेशन देना होता है। सपोज करो किसी ने कहा what's your name, what's your name, आप बोलते हो my name is Ram, my name is Rahim. तो आपने यहाँ पे क्या कहा, आपने यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन दिया, एक नाउन का यूज किया। तो यहाँ से आपको व्हाट के लिए आप इंफॉर्मेशन देते हो। व्हेन कब, वर्ड आया व्हेन कब, इसका यूज आप टाइम के लिए करते हैं, टाइम के लिए करते हैं। When do you go to market, देखें when do you go to market. अब आप इसमें समय का यूज किया गया है, क्या किया है, समय। अब इस क्वेश्चन से समय का बोध होता है, तो आप ये जानो कि व्हेन का जब भी यूज किया जाता है तो इससे समय के बारे में पूछा जाता है। वेयर कहाँ, प्लेस के बारे में बताना होता है। हु कौन, किसी व्यक्ति के बारे में बताना होता है, किसी पर्सन के बारे में बताना होता है। आप यहाँ से किसी पर्सन को बताओगे who is he, he is my friend, तो उसके बारे में आपने बताया कि वो आपका दोस्त है, तो उसके बारे में एक डिटेल किया, तो किसी पर्सन के बारे में उसके नाम को बताना होता है। व्हाई क्यों, आप इसका यूज़ रीजन के लिए करते हैं। Why do you sad? I am sad because my friend is not here. तो आपको समझ में आ गया, जब भी आपको रीजन बताना हो तो आप व्हाई का यूज करोगे। व्हिच कौन सा, आप इसका यूज सिलेक्शन के लिए करते हैं। सिलेक्शन के लिए जहां आपको चूज करना हो वहां पे आप इसका यूज करते हैं। Which pen do you like, तुम्हें कौन सा कलम पसंद है। तो आपने देखा सिलेक्शन के सेंस में हम व्हिच का यूज करते हैं। हाउ कैसे, तरीका बताने के लिए करते हैं। किसी भी मैनर को बताने के लिए हम हाउ का यूज करते हैं। How do you play, तुम कैसे खेलते हो। यहाँ पे आपको क्या करना है, तरीका बताना है। You have to express the way of action. How do you play, I play nicely. Whom किससे, किससे, यहाँ भी आपको किसी पर्सन के बारे में बताना होता है। Whom do you send a letter, whom do you send a letter, आप किसको पत्र भेजते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हुज, पोजीशन के यूज में करते हैं। Possession, whose is this, possession अधिकार का बोध होता है, यह किसका है, this is mine. Next word how many, कितना, इसका यूज काउंटेबल के लिए करते हैं और इसका यूज अनकाउंटेबल के लिए होगा।
जिस नाउन को काउंट कर सके उसके लिए how many और जिसको काउंट ना कर पाए उसके लिए how much का यूज करेंगे। How many do you have pens, आपके पास कितने कलमे हैं। How much water do you drink, तुम कितना पानी पीते हो। How much water do you drink. How long का यूज कब तक के सेंस में करते हैं, ड्यूरेशन ऑफ टाइम, टाइम के लिए। How long will you stay here, आप यहाँ कब तक रुकेंगे। How often कितना बार। इसका यूज एक्शन कितना बार हुआ उसके सेंस में करते हैं। How often do you go to market, तुम कितना बार बाजार जाते हो। तो कोई एक्शन कितना बार हुआ इसके बारे में क्वेश्चन करने हो तो हम how often का यूज करते हैं। तो मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि क्वेश्चन कैसे करना है। जैसा कि मैंने आपसे बताया कि मैं आपको बताऊंगा कि अगर इन सभी वर्ड से आपको कोई क्वेश्चन करे तो आप उसका जवाब कैसे दोगे। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो इसमें उनको कन्फ्यूज़न होता है, वो बहुत ही प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो आज आपको मैं ऐसे तरीके बताऊंगा, आप बोलोगे कि ये तो क्वेश्चन मैंने किया है, बट आप देखो आंसर कैसे करना है और उसे फॉलो करो, आपको आंसर देना आ जाएगा। इवन आप किसी भी टाइप के आंसर, कोई भी क्वेश्चन हो, आप आसानी से आंसर कर सकते हो। तो प्लीज़ देखो और सीखो, और आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, मुझे बताओ आपको कैसा लगा। अगर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, व्हाट का यूज़ कर रहा हूँ, व्हाट से कोई क्वेश्चन करते हैं, like what do you eat in morning, what do you eat in the morning.
आंसर करना है। मैंने कहा कि आपको अगर even anybody ask you question then you don't have to confuse and even you have to reply in the same way as the person ask you the question. So यहाँ पे देखो, what do you eat in the morning, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ से आपको पता है कि जो भी क्वेश्चन किए जाते हैं ये डब्ल्यू एच वर्ड है, इनका यूज किया जाता है। और उसके, उसके अलावे क्या होता है कि हमारे पास 24 वर्ब्स है, जो हेल्पिंग वर्ब्स है उसका यूज हम हमेशा करते हैं क्वेश्चन बनाने के लिए। तो वो सारे हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले होते हैं। यहाँ पे भी मैंने लिखा है what do you eat in the morning. यहाँ पे देखो what do, आप जब आंसर करने जाते हो तो इसको आपको कभी नहीं सोचना है, आपको सेंटेंस हमेशा यहाँ से शुरू करना है। रिपीटेड है ये, आप इसे रिपीट करोगे तो देखो आप जवाब कैसे दोगे। यू, यू अगर कोई आपसे यू कहता है तो आप जवाब दे रहे हो तो यू के बदले आई करोगे, बाद में सब कुछ रिपीट कर दो, आई ईट। अब पूछ रहा है व्हाट, क्या खाते हो मॉर्निंग में, क्या खाते हो? I eat apples in the morning. आपने कोई वर्क नहीं किया यहाँ पे, सिर्फ आपने क्या किया, ये वर्ड लिखा, ये लिखा और इस सबको रिपीट किया है, सिर्फ व्हाट के बदले एक वर्ड एप्पल्स का यूज किया है। I, I ate apples in the morning. Suppose करो कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, when did you meet Mohan, when did you meet Mohan, आप मोहन से कब मिले थे। फिर यहाँ पे टाइम बताना है, आपको यहाँ नहीं देखना है, आपको हमेशा यहाँ से शुरू करना है। आई, आपने यहाँ पे देखा डिड लगा, ये पास्ट, दैट्स वाई इसको हम क्या करेंगे, पास्ट फॉर्म करेंगे। I met Mohan last night, I met Mohan last night. तो यहाँ पे मैंने क्या किया, I met Mohan, repeated sentence है, पर यहाँ व्हेन के बदले मैंने टाइम यूज किया लास्ट नाइट। और भी मैं आपको एग्जाम्पल समझा रहा हूँ जिससे देख करके आपको ये करना आसान हो जाएगा। आपसे जब भी कोई क्वेश्चन पूछे तो जिस हेल्पिंग वर्ब का यूज करके जिस सेंस में आपसे क्वेश्चन पूछे उसी सेंस में उस व्यक्ति को जवाब दो। आप सुनो उनकी बातों को, फिर उनको सेम रिपीटेड सेंटेंस यूज करके उनको रिप्लाई करो। यहाँ पे एग्जाम्पल कुछ और है आपके लिए। When do you have to inform Mister Sharma. अब आप देखो आपको मिस्टर शर्मा को कब इन्फॉर्म करना है, कब सूचित करना है, तो व्हेन डू यू, तो यहाँ व्हेन डू आपको कुछ नहीं करना, आई का यूज कर लेना है, सब कुछ रिपीटेड होगा। I have to inform I have to inform Mister Sharma when, मैंने बताया टाइम के लिए करोगे, at ten o'clock, at ten o'clock. I have to inform Mister Sharma at ten o'clock. Who is your best friend, यहाँ देखो हु, मैंने क्या बताया था, पर्सन के लिए यूज किया जाता है। अब यहाँ पे हु है तो आपको यहाँ पे किसी व्यक्ति का नेम यूज करना पड़ेगा या फिर इंस्टेड ऑफ that आप उसके बदले उसका पर्सनल प्रोनाउन का यूज करोगे। ये सारे वाक्य में रिपीट हो जाएंगे। Mohan is my best friend, Mohan is my best friend. मैंने क्या कहा, कभी भी कोई भी व्यक्ति आपसे जब भी क्वेश्चन करता है तो उसको सुनो और उसके सेंटेंस के यूज़ को जो उसने कहा उसी में आपको रिप्लाई करना है। Whom have you sent money, तो आप यहाँ देखो हैव का यूज़ किया गया है, तो आपको फिर इसी सेंस में यूज़, अ, अ, आंसर करना है। तो क्या करोगे, I have sent, यहाँ तक कर दिए, फिर इसके बदले आप ऑब्जेक्ट यूज करो, एक नाम यूज करोगे, I have sent money. अगर होम के बदले क्या आ गया, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस था तो ऑब्जेक्टिव में हमने यूज किया, पर रिपीटेड है तो होम के लिए हमने क्या किया, एक नाम का या एक ऑब्जेक्ट का यूज किया, तो आपको ये करना होगा। हुज पेन इज ब्लैक, फिर आपको क्वेश्चन रिपीट करना है, इसी में आपको आंसर देना है। हुज के बदले क्या करोगे, किसका कलम काला है, यहाँ पे आप कोई भी एडजेक्टिव यूज कर सकते हो। पोजीशन की बात कर रहा है तो एडजेक्टिव क्या होता है, पजेसिव एडजेक्टिव होता है, पजेसिव होता है। That's why यहाँ पे हम क्या करेंगे, पोजीशन वर्ड के लिए पजेसिव एडजेक्टिव का यूज करेंगे। My pen is black. आप यहाँ देखो मेरा सब कुछ रिपीटेड है, फिर से वही चीज लिखा गया है। Whose brother is a doctor, whose brother is a doctor. आपको ये सारे रिपीटेड करने हैं, तो आपको बोलना भी होना तो ये बहुत ही आसान है, आप आसानी से बोल सकते हो। His brother is a doctor, तो आपको ये बात ध्यान से समझना होगा कि जब भी कभी भी आपको कोई भी आंसर करना हो, कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछता है, whenever someone asks you any question, then you don't have to confuse in front of the person and always you have to use the same way as the person ask you question. And if you are applying this method, then obviously you will make all type of sentences and spoken English will be also very easy for you and you will use the best way for communicating every person. अच्छा लगा मेरा वीडियो तो प्लीज़ लाइक करो, कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक।